Hey guys, welcome back to another vlog. So आप देख सकते हो सुबह सुबह एक कितने फिसर फिसर करके बारिश हो रही है बाहर। एंड यहाँ पे हमारे बन्नी महाराज जो है सोफा पे चढ़ के बैठे हैं, क्योंकि सर्दियाँ आ गई हैं तो अब फर्श में इनको ठंडा लगने लगा है, इसलिए सोफा पे आके बैठ जाते हैं ये महाराज अब। एंड यहाँ पे सुबह सुबह मम्मी बन्नी के लिए मूली का पत्ता छाट रही है, जो कि वो बड़े ही चाव से खाता है। और आज बन्नी तो पापा के पास इतना प्यार से देखो घूम रहा है। सुबह सुबह ना इसका मन बहुत ही ज्यादा फ्रेश रहता है। ये मम्मी के पास, पापा के पास देखो ऐसे घूमता रहता है, घूमता रहता है, घूमता रहता है, खेलता रहता है खाली।
Mummy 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 वो देना please.
और आज मम्मी को जोश चढ़ा कि मम्मी आज प्रॉपर ब्रेकफास्ट बनाएंगे, क्योंकि हम लोग ना रोजाना चाय ब्रेड पे ही निकाल देते हैं, लेकिन आज मम्मी ने बोला नहीं, आज प्रॉपर ब्रेकफास्ट बनेगा तो बनेगा, कह दिया तो कह दिया। और देखिए अपने ब्रेड का खुशबू इसको आ गया, आज तो ये काट के निकल जाएगा अपने घर को। और यहाँ पे बन चुका है हमारा गर्मा गर्म पोहा। भैया पोहा मुझे तो बहुत पसंद है पर्सनली, और गर्मा गर्म ठंड के मौसम में तो पोहा खाने का मज़ा ही अलग होता है। एंड यहाँ पे मम्मी तुलसी का पत्ता छाट रही है, जिसका हम लोग सुबह सुबह चाय पीते हैं, और बन्नी भी तुलसी खा रहा है। पता नहीं क्या दिक्कत है, मम्मी कुछ भी काटने बैठेगी, कुछ भी तोड़ने बैठेगी, नहीं इसको तो पहले खाना ही खाना है। वैसे आज ना लंच में मेरी फेवरेट चीज़ बन रही है और वो है गादा भात। जितने भी लोग बिहार से बिलोंग करते हैं ना, उन सबको पता होगा कि गादा भात क्या चीज़ है। भाई इतना ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है, वो भी सर्दी के सीज़न में जब बेस्ट क्वालिटी के मटर आते हैं ना, उसके साथ जब गादा भात बनता है तो हो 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 जहन में उतर जाता है उसका स्वाद। तो अगर आपने कभी गादा भात ट्राई किया है ना तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और जिन्होंने नहीं किया है ना ट्राई कीजिएगा, फिर कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा। और मैं लिख के देती हूँ, एक बार खा लोगे ना तो फैन बन जाओगे। अब यहाँ पे शाम का वक्त हो गया है एंड आज मम्मी ने चाय के जगह पिया है कॉफ़ी, क्योंकि मैं अपने लिए कॉफ़ी बना रही थी, इसलिए मैंने सोचा कि मैं मम्मी के लिए भी बना लेती हूँ। आज का पूरा दिन तो काम करते करते निकल गया। अगले बार मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।